सो क्या है बेटा? डी और एफ़ ब्लॉक है राइट डी ब्लॉक एलिमेंट को क्या कहते हैं बेटा? ट्रांजिशन एलिमेंट्स भी कहते हैं right so D block elements are also called as transition elements इसमें जो डी ब्लॉक इसलिए बेटा, क्योंकि जो आउटर मोस्ट सेल होता है, हम सभी को पता है बेटा, वो एनएच सेल होता है। हम अभी कोऑर्डिनेशन पढ़ रहे थे क्लास ट्वेल्थ वाले बच्चों के साथ तो फोर एस के पीछे बेटा आता है थ्री डी तो वो क्या होता है आउटर मोस्ट जो है बेटा वो एनएच सेल होगा बट जो पेनल्टीमेट सेल होगा वो N minus one D N minus one shell होगा। तो क्या होगा, इसमें क्या होता है, बहुत सारे जब कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं तो एनएथ ऑर्बिटल भी और एन माइनस वन जो पीछे वाला जो डी होता है वो भी इनकम्प्लीट होता है तो इसमें से दोनों ही इनकम्प्लीट हो सकते हैं राइट एनएथ वाला भी और एन माइनस वन जो पीछे वाला वो भी मतलब एन एस वाला होगा यहाँ पे और नीचे एन माइनस वन डी होगा बेटा। तो मे बी कंप्लीट हो सकता है मे बी इनकम्प्लीट हो सकता है राइट दूसरी बात करें बेटा राइट ये वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं। आगे हम देखेंगे कि क्यों वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं राइट आपको जो भी जब नोट्स आप लिख करेंगे ना बेटा रिवाइज तो मैंने ये मतलब एनसीईआरटी कवर करी है पूरी की पूरी बेटा इसमें राइट ठीक है। तो आप इसको अच्छे से करेंगे और मे बी की पॉइंट जो है वो हाईलाइट करके रखेंगे या इस पे हाईलाइटर लगा लेंगे आपको तो याद रह जाएगा ये, है ना? ठीक है राइट अब इसमें क्या है बेटा राइट ट्रांजिशन एलिमेंट की क्या डेफिनेशन है बेटा राइट कि एन माइनस वन जो डी सेल है वो इनकम्प्लीट होना चाहिए। वो क्या होना चाहिए बेटा? ठीक है इनकम्प्लीट होना चाहिए किसी भी ऑक्सीडेशन स्टेट में। मैंने क्या बोला? एन माइनस वन जो डी है या जो डी सब सेल है, ये जो पेनल्टीमेट वाला जो डी सब सेल है, ये इनकम्प्लीट होना चाहिए किसी भी ऑक्सीडेशन स्टेट में। ठीक है राइट किसी भी एलिमेंट के किसी भी ऑक्सीडेशन स्टेट में ये कंप्लीट मतलब वो होना चाहिए बेटा राइट इनकम्प्लीट होना चाहिए। राइट बट यहाँ पे क्या होता है जिंक कैडमियम मरकरी बेटा, याद रखेंगे जिंक कैडमियम मरकरी ना, मैंने रागा अभी बताया था आपको, ये सिर्फ़ बेटा सिर्फ़ plus two oxidation state show करते हैं ओनली ओनली तो अगर आप प्लस टू निकालोगे तो अभी थोड़ी दिन पहले हमने देखा था बेटा, इसमें आएगा फोर एस टू इसमें आएगा फाइव एस टू इसमें आएगा सिक्स एस टू तो सबसे दो दो जब इलेक्ट्रॉन आप निकाल दोगे तो क्या बचेगा इसमें? डी कंप्लीट बचेगा। इसका थ्री डी टेन आएगा, इसका फोर डी टेन आएगा, इसका फाइव डी टेन आएगा। तो ये कंप्लीट मिलते हैं बेटा ये। इसीलिए क्या है ये? ये ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है बेटा, ये डी ब्लॉक एलिमेंट तो है, पर ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है। तो प्लीज़ ये इंपॉर्टेंट है। जिंक कैडमियम मरकरी जो है, वो क्या है? ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है, क्योंकि उनका कंप्लीट रहता है डी टेन इलेक्ट्रॉन्स कॉन्फ़िगरेशन।
अब इसमें बेटा क्या आता है? फोर सीरीज़ आती है बेटा ट्रांजिशन सीरीज़ एक थ्री डी सीरीज़ एक फोर डी फाइव डी और सिक्स डी कहते हैं अभी सिक्स डी बेटा सीरीज़ जो है इनकम्प्लीट है एक्टेनियम से शुरुआत होती है। थ्री डी सीरीज़ शुरू होती है बेटा जिंक से सॉरी स्कैंडेनियम टू जिंक फिर ये शुरू होती है बेटा एट्रियम टू कैडमियम और ये लेंथेनाइट टू मरकरी बेटा। और मोस्टली बेटा आपको ज़्यादातर क्वेश्चन किसका आएगा? ये थ्री डी सीरीज़ का आएगा, क्योंकि इसके एलिमेंट्स इंपॉर्टेंट हैं, बाकी इनके ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते। तो थ्री डी सीरीज़ आपको अच्छे से आनी चाहिए, उनके एलिमेंट्स के बारे में, उनके प्रॉपर्टीज़ के बारे में वो पता होना चाहिए बेटा राइट फोर डी और फाइव डी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, और सिक्स डी तो इनकम्प्लीट है, वो तो और भी इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है राइट कोई डाउट बेटा इस पेज पे किसी को डाउट इस पेज पे कोई डाउट
सर वो जी ट्वेल्व पे लिखा है बट क्या आगे
कहाँ पे बेटा?
ऊपर ट्रांजिशन से नीचे जी ट्वेल्व
ये।
ऊपर ऊपर वाले paragraph
Transition metal have incomplete D subshell but G twelve G twelve मतलब ग्रुप ट्वेल्व बेटा। ये सारे के सारे ट्वेल्थ ग्रुप के एलिमेंट होते हैं ना। जिंक cadmium और mercury have complete D ten configuration बेटा।
yes sir
So they are not consider as transition element बेटा। ठीक है राघव?
यस.
क्लियर बेटा? ऑल क्लियर सभी को बेटा क्लियर है? आंचल क्लियर है बेटा? नहीं।
Yes sir.
ठीक है, सोनम क्लियर है? ठीक है। ठीक है यस राइट नाउ बेटा बात करते हैं कॉन्फ़िगरेशन की बेटा। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है बेटा N minus one D one to ten electron हो सकते हैं और एन एस में ज़ीरो वन टू तीनों हो सकते हैं बेटा। तो इसलिए मैंने ज़ीरो कभी कभार ज़ीरो भी दिखेगा तो zero comma one comma two तीनों हो सकते हैं। बहुत जगह वन और टू लिखा हुआ है बट ज़ीरो भी आता है कभी किसी एक एलिमेंट में, अभी हम आगे देखेंगे। तो this is the general electronic configuration बेटा। इसमें बहुत सारी एक्सेप्शंस हैं बेटा राइट ठीक है, आगे हम जाके देखेंगे और मैं आपको याद करने का तरीका ही बताऊँगा कि हाउ आप इसको याद रख सकते हैं कॉन्फ़िगरेशन को बेटा। ठीक है राइट ग्रुप ट्वेल्व में बेटा कंप्लीटली फिल्ड होता है three D ten four D ten five D ten होता है और यहाँ पे क्या होता है बेटा एस में भी दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो जो ट्वेल्थ ग्रुप होता है वो कंप्लीटली फिल्ड होता है बेटा। आउटर मोस्ट वाला भी और पेनल्टीमेट वाला भी बेटा दोनों। ठीक है राइट अब क्या है बेटा, जो डी ब्लॉक एलिमेंट है बेटा राइट हम क्यों डी ब्लॉक एलिमेंट बोलते हैं? क्योंकि जो डिफरेंशिएटिंग इलेक्ट्रॉन है, डिफ्रेंशिएटिंग बेटा इलेक्ट्रॉन किसमें जाता है यहाँ पे? जो लास्ट इलेक्ट्रॉन है उसको हम डिफ्रेंशिएटिंग इलेक्ट्रॉन कहते हैं। तो जब आप फिल करते हो तो जो लास्ट इलेक्ट्रॉन जाता है वो पेनल्टी में डी सब सेल में जाता है, ना कि आउटर मोस्ट सेल में जाता है। हमने कॉन्फ़िगरेशन लिखना हमें आता है बेटा, पहले हम फोर एस को भरते हैं, बाद में थ्री डी को भरते हैं। तो डिफ्रेंशिएटिंग जो इलेक्ट्रॉन है वो पेनल्टी में डी सब सेल में आ जाता है, आता है, इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं बेटा, डी ऑर्बिटल कहते हैं, sorry D, D block elements कहते हैं। तो लिखा हुआ है D block elements are characterized by, by entry of their differentiating electron in their penultimate D subshell, ठीक है, राइट। और differentiating electron is lost as per Aufbau rule. याद रखेंगे मैंने क्या बोला यहाँ पे, निकलते वक्त तो याद है आपको मैंने बताया था कि, या मैं बता रहा हूँ फिर से कि जब आप इलेक्ट्रॉन निकालोगे बच्चों तो फोर एस से निकालोगे, ना कि थ्री डी से निकालोगे। तो इलेक्ट्रॉन आपको निकालना है तो फोर एस से निकालेंगे, थ्री डी में बाद में निकालेंगे, लेकिन अगर फिल करना है तो फोर एस में पहले फिल करेंगे बेटा, थ्री डी में बाद में करेंगे। क्लियर है ये चीज, ध्यान रखिएगा। क्लियर है जपन, राइट बेटा,
Yes sir.
ठीक है। सो ये डिफरेंशिएटिंग इलेक्ट्रॉन है बेटा जो इसमें आएँगे, और ये वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन है। तो डिफरेंशिएटिंग इलेक्ट्रॉन जो लास्ट इलेक्ट्रॉन फिल करते हैं हम पेनल्टीमेट में फिल करते हैं बेटा डी वन टू टेन। तो इसमें इस पेज में ज्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है बेटा, सिर्फ जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है बस। और why we they called as D block element, because जो डिफरेंशिएटिंग इलेक्ट्रॉन है वो पेनल्टीमेट डी सबसेल में जाता है। I hope बेटा ये पेज क्लियर है सभी को, यस या नो बेटा?
Yes sir.
ठीक।
यस।
Yes sir.
अब देखिए बेटा यहाँ पे इंपॉर्टेंट है बेटा, राइट, तो ध्यान से समझिएगा बेटा इसको। हाँ मैंने याद करने का तरीका ही बना रखा है, मैं कॉन्फ़िगरेशन बता रहा हूँ थ्री डी सीरीज और बाकी सीरीज की फोर डी और फाइव डी की भी, ठीक है। प्लीज एलिमेंट याद रखिए बेटा, ज्यादातर ये बच्चों ये वाले एलिमेंट सभी बच्चों को याद होते हैं, आगे दो को याद करना मैं बता दूँगा आपको, ठीक है, राइट। बट ये क्या होते हैं, zinc twenty, sorry scandium twenty one शुरू होता है, खत्म कहाँ होता है बेटा, कैडम जिंक पे थर्टी पे। हर एक उसमें सीरीज में बेटा टेन एलिमेंट्स होते हैं, राइट। तो अगर आप थ्री डी का कॉन्फ़िगरेशन लिखें बेटा तो आर्गन तो आएगा कितना बेटा एटीन, एस में कितने इलेक्ट्रॉन आएँगे वन टू टू आते हैं, यहाँ पे जीरो नहीं है बेटा, और डी में कितना आता है वन टू कितना आता है बेटा टेन आता है, ठीक है। अब याद करने का क्या तरीका है बेटा, राइट, ये चीज मैं बाद में भी बता रहा हूँ। याद करने का क्या तरीका है, देखिए यहाँ आर्गन तो सभी में आएगा बेटा, एटीन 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 इलेक्ट्रॉन तो सभी में आएँगे। अब मैं आपको तरीका बता रहा हूँ, ठीक है, राइट। थ्री डी सीरीज में एक चीज बस याद रखना बेटा, डी नाइन, डी फोर और डी नाइन एग्जिस्ट नहीं करता। मैंने क्या बोला, क्या याद रखना है आपको, थ्री डी सीरीज़ में क्या एग्जिस्ट नहीं करता बच्चों बताइए कौन कौन सा कॉन्फ़िगरेशन एग्जिस्ट नहीं करेगा? डी फोर और डी नाइन एग्जिस्ट नहीं करेगा।
Nine.
अब आपको फिल करना है, देखिए यहाँ फिल करेंगे तो आप यहाँ पे ऐसे ही लिख लेंगे four S three D four S three D four S three D सब में लिख लेंगे। अब करना क्या है आपको देखिए बेटा, मैंने यहाँ पे यही लिखा है बेटा कि फोर और नाइन एग्जिस्ट नहीं करते, ये जो मैंने सर्कल में किया they does not exist cross लिखा हुआ है। अब आप जब इलेक्ट्रॉन फिल करेंगे तो ये 18 तो हो गया, डी में एक इलेक्ट्रॉन आया, याद रखना पहले बेटा मैं याद करने का तरीका बता रहा हूँ, डी में आप पहले भरना, जो बचे हुए इलेक्ट्रॉन है उसको फिर एस में भरना, याद करने का तरीका है, अदरवाइज़ भरते तो पहले इसमें फिर इसमें, लेकिन याद करने का तरीका बता रहा हूं मैं कि आप क्या करें, पहले डी में इलेक्ट्रॉन फिल करें, जो रिमेनिंग इलेक्ट्रॉन है वो फिर एस में डालते चले जाए। अब फिल करते हैं बेटा, वन स्कैंडिनियम में पहला, फिर दूसरा, फिर तीसरा, क्या फोर्थ एग्जिस्ट करता है बच्चों, यस या नो?
No
नहीं, तो फोर्थ के आगे वाला लिख दीजिएगा फिफ्थ, तो फोर्थ के जगह क्या आ जाएगा बच्चों, फोर्थ के जगह क्या आ जाएगा, फिफ्थ, और फिफ्थ अपनी जगह तो आएगा ही आएगा, है ना, ठीक है।
fifth.
फिर सिक्स सेवन एट, क्या नाइन एग्जिस्ट करेगा?
No sir.
नहीं, नाइन के जगह क्या लिखेंगे बच्चों आप, टेन, और अगला वाला टेन तो अपनी जगह पे आएगा ही आएगा।
Ten.
अब आप अगर आप ध्यान से देखें बेटा, जब आपने यहाँ टेन लिखा है और ये एटीन है, एटीन प्लस टेन कितना हो गया, ट्वेंटी एट, तो बचा हुआ एक इलेक्ट्रॉन किसमें चला गया बेटा, जो रिमेनिंग में फोर एस में चला गया, तो ट्वेंटी नाइन हो गया कि नहीं हो गया?
Yes sir. Yes sir.
यस। इसमें जब आपने लिखा बेटा एटीन और यहाँ लिखा था फाइव, तो एटीन प्लस फाइव कितना हो गया, ट्वेंटी थ्री, रिमेनिंग एक जो बचा वो कितना था, ट्वेंटी फोर था, तो रिमेनिंग एक किसमें चला गया बेटा, एस में चला गया।
Yes sir.
तो याद रखें बेटा, पहले उसमें फ़र्स्ट पीरियड में दो कौन आ, दो एक्सेप्शन है, एक क्रोमियम और एक क्या बेटा कॉपर। ये जो मैंने अंडरलाइन कर रखा है रेड कलर से बेटा, so there are two exception in three D series, chromium और कॉपर बेटा, बाकी कोई एक्सेप्शन नहीं है। क्या ये समझ में आया बेटा मैंने कैसे कॉन्फ़िगरेशन बताया आपको? याद क्या रखना है बेटा, फाइव सॉरी फोर और नाइन एग्जिस्ट नहीं करेंगे। क्लियर है बच्चों?
Yes sir.
और हमें ये भी पता है बेटा कंप्लीटली हाफ़ फील्ड होगा या कंप्लीटली बेटा फील्ड होगा, ये हमेशा क्या कॉन्फ़िगरेशन होता है बेटा, स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन होता है। करेक्ट है? स्वास्थ्य क्लियर है बेटा?
Yes sir.
ठीक है, राइट। तो मैं पेज टर्न कर दूं बेटा, लिख लेंगे कॉन्फ़िगरेशन जो भी आप इसमें भरते जाइएगा। उसके बाद फोर के जगह बस फाइव लिखना है, नाइन के जगह क्या लिखना है बेटा, टेन लिखना है, जो बचे हुए रिमेनिंग वो इसमें भरते चले जाइएगा आप। कोई डाउट बेटा?
No sir.
नहीं? सान्या पेज टर्न कर दूँ मैं?
यस सर.
ठीक है क्लियर है ना बेटा?
सर नोट्स भेज दोगे ना सारे?
हाँ बेटा, ये नोट्स मैं पूरे ही भेज दूँगा, एक साथ ही आज मैं भेज दूँगा। ठीक है राइट एक साथ ही भेज दूँगा।
Okay sir.
ये लास्ट ईयर मैंने ये करनाल के बच्चों को पढ़ाया था। ठीक है, वो ही नोट्स हैं। टी ब्लॉक और ये सब मैंने ही पढ़ाया था यहाँ पे। राइट तो मैंने खुद ही मतलब लिखे थे पहले। अब फोर डी सीरीज़ की बात करते हैं बेटा, है ना? तो फोर डी सीरीज़ में पहले याद करना देखते हैं। याद आप, किसी को याद है तो अच्छी बात है बेटा, बट जनरली ऐसे याद करते हैं, यारी जरा निभाना, आप लिख सकते हैं कहीं पे भी, यारी जरा निभाना मौत तक, क्या है? यारी जरा निभाना मौत तक, ठीक है, राइट? मैं रिपीट कर रहा हूँ, यारी जरा निभाना मौत तक, रूह रो पड़ी, है ना, क्या है? रूह रो पड़ी आगे कूद, कैडमियम। यारी जरा निभाना मौत तक, रूह रो पड़ी आगे कूद, ठीक है, right. So this is how you can learn it. अगर आपको लर्न है अपने आप तो बहुत अच्छी बात है बेटा, राइट। नहीं लर्न है तो आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं बेटा। तो इट्रियम से शुरू होगी बेटा, कैडमियम पे खत्म होगी, ठीक है, राइट। क्लियर है बेटा, राइट। अब यहाँ पे ट्रिक क्या है बेटा, आ, यहाँ पे ट्रिक क्या है इस केस में आपके पास, ठीक है, राइट।
Yes sir.
अब यहाँ पे जैसे थ्री डी में लिखा था आप आर्गन, आर्गन के नीचे क्या आएगा बेटा, नियॉन। फिर वहाँ आया था फोर एस, फोर एस के नीचे क्या आएगा बेटा, फाइव एस। वहाँ था थ्री डी तो यहाँ आएगा बेटा फोर डी। वहाँ पे क्या था बेटा, वन और टू था, यहाँ पे जीरो वन और टू दोनों तीनों आ सकते हैं, इसीलिए मैंने वहाँ पे जीरो लिखा था जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में, और डी वन टू टेन ही रहेगा। अब इसकी क्या ट्रिक है बेटा, पहले वाले में क्या ट्रिक थी, फोर और नाइन एग्जिस्ट नहीं करता है बेटा। यहाँ पे क्या क्या एग्जिस्ट नहीं करना, नाइन तो था ही, क्या एग्जिस्ट नहीं करता बेटा, वो सिर्फ थ्री के मल्टीपल, ऐसे याद रख सकते हैं, थ्री के मल्टीपल याद एग्जिस्ट नहीं करते हैं। तो कौन कौन से हो गए बेटा, D three, D six, D nine exist नहीं करता बेटा। क्लियर है बेटा, क्या क्या एग्जिस्ट नहीं करता, D three, D six, D nine exist नहीं करते थ्री के मल्टीपल। अब इलेक्ट्रॉन फिल करते हैं बेटा, ये जो होता है बेटा थर्टी सिक्स होता है। अब हमने एक इलेक्ट्रॉन भी फिल किया तो थर्टी सेवन हो गया बेटा, थर्टी सेवन और टू जो इसमें रिमेनिंग आए तो कितने आ गए बेटा, थर्टी नाइन आ गए, ठीक है। अब वन और टू बेटा, हाँ तो वन भरा टू भरा, क्या थ्री एग्जिस्ट करता है बच्चों?
No sir.
नहीं, तो थ्री के जगह क्या लिखेंगे बेटा, फोर, है ना। अब आप देख सकते हैं बेटा यहाँ पे थर्टी सिक्स है, thirty six plus four forty, forty plus one कितना है बेटा, फोर्टी वन, तो ये नियोबियम का आ गया बेटा।
क्या है ये? एट्रियम जिरकोनियम नियोबियम मॉलिब्डेनम बेटा, टंग, ठीक है, टेक्नीटियम, रूथियम, रोडियम, पलेडियम, सिल्वर और क्या बेटा, कैडमियम। ठीक है these are the element अब याद रखना बेटा कॉन्फ़िगरेशन कौन कौन से ज़्यादा स्टेबल थे? फाइव और टेन बेटा, है कि नहीं? राइट तो यहाँ पे अब आपने फोर भर दिया तो फोर के जगह पे अब आप क्या भरोगे बेटा? फाइव क्योंकि फाइव ज़्यादा स्टेबल है। ठीक है राइट तो फाइव आ गया और यहाँ पे फोर के जगह में, और फाइव अपनी जगह पे तो आया ही आया। ठीक है राइट नेक्स्ट क्या सिक्स एग्जिस्ट करेगा बेटा क्या? हमने बोला नहीं तो सिक्स के जगह पे आप क्या लिखोगे बेटा? सेवन सेवन के जगह पे लिखोगे बेटा एट अब नाइन एग्जिस्ट नहीं करता बेटा नाइन स्टेबल नहीं होता टेन होता है तो नाइन के जगह आप क्या लिखोगे बेटा? टेन ठीक है राइट और अगले दो भी क्या हो जाएँगे बेटा? ये टेन हो जाएगा तो बाकी रिमेनिंग भी क्या हो जाएँगे? टेन हो जाएँगे। तो प्लीज़ ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा पलेडियम ठीक है, यहाँ पे थर्टी सिक्स होता है thirty six plus ten forty six और इसका कौन वो भी इलेक्ट्रॉन भी कितने होते हैं बेटा? फोर्टी सिक्स तो कैसे किया बेटा हमने? वन टू थ्री तो भरना नहीं था फोर भरा फोर के जगह पे फाइव भरा। फाइव अपनी जगह पे आया सिक्स नहीं भरना था तो सेवन भरा एट भरा। नाइन के जगह नाइन नहीं आना था तो नाइन ज़्यादा स्टेबल नहीं तो टेन आया। और आगे क्या है इसमें टेन आ गया तो बाकी में भी क्या करना है बेटा टेन टेन आ जाते हैं। आई होप बच्चों आपको समझ में आ रहा होगा बेटा क्लियर है ये? How to write the configuration बेटा?
Yes
Yes sir.
ठीक है राइट तो आप ऐसा ही याद रखेंगे ना बेटा तो कभी गलती नहीं करेंगे राइट ठीक है, और आपको हमेशा याद रहेगा ऐसे ये चीज़। लेकिन अगर आप लिखने बैठेंगे और फिर याद करने बैठेंगे तो मुश्किल हो जाएगा बेटा, फिर वो याद नहीं होती चीज़। तो ये था बेटा कॉन्फ़िग फोर डी वाला, ठीक है राइट अब इसमें ज़्यादा एक्सेप्शन नहीं है बेटा राइट ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है बेटा प्लीज़ ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। लेंथनाइट शुरू होता है बेटा 57 से। बट 57 के बाद यहाँ पे 14 एफ़ एलिमेंट आ जाते हैं लेंथनाइट सीरीज़ वाले 4F वाले। तो जब आप इसमें 14 ऐड करोगे तो 58 प्लस 14 कितना हो जाएगा? 71 तो ये जो एफ़ ब्लॉक होगा ना बेटा, वो शुरू होता है 58 से कहाँ तक? 71 तक। तो ये तो एफ़ ब्लॉक एलिमेंट हो गए। उसके बाद फिर ये डी ब्लॉक कंटिन्यू होता है 72 से कहाँ तक बेटा? 80 तक। अब वहाँ पे था बेटा क्रिप्टॉन क्रिप्टॉन के नीचे आता है बेटा जेनॉन जेनॉन होता है बेटा 54 कितना होता है जेनॉन? 54 और अब क्या होगा, वहाँ पे था फाइव एस, यहाँ हो जाएगा बेटा सिक्स एस, और यहाँ वहाँ पे था फोर डी, यहाँ क्या हो जाएगा बेटा फाइव डी। इसमें बस एक ही ट्रिक है बेटा, डी एट एग्जिस्ट नहीं करता लास्ट वाले में। क्या एग्जिस्ट नहीं करता? डी एट। तो आप देखिए बेटा फिल करते चलते हैं, one two three four five six seven, अब एट नहीं आएगा, उसके जगह आएगा बेटा नाइन, अब नाइन के जगह क्या था बेटा टेन, फिर टेन और टेन आ जाएगा। उत्सव मेरे को क्लियर नहीं हुआ बेटा, क्या पूछा था आपने?
सर ये इनकी एग्जिस्टेंस किस वजह से चेंज होती है सर?
एग्जिस्टेंस मतलब बेटा कौन?
ये डी एट एग्जिस्ट नहीं करेगा डी फोर नहीं एग्जिस्ट करेगा।
अच्छा, ये एक्चुअल में क्या है बेटा ना, कॉम्प्लेक्स होता है इनका, क्या कहते हैं कॉन्फ़िगरेशन, राइट। तो कोई बहुत क्लियर रीजन नहीं है कहीं भी मेंशन है, बट ज्यादातर सभी जगह लिटरेचर में ऐसे लिखा है due to their complex arrangement, या इनमें पुअर शील्डिंग हो जाती है, इनमें सब में एनर्जी ऑलमोस्ट क्या होती है बेटा, सेम होती है। क्योंकि क्या होता है, जैसे जैसे आप बाहर जाते जाएँगे पुअर शील्डिंग होता जाएगा, तो इनकी जो एनर्जी होगी ना बेटा four F six S five D, इन सब की एनर्जी सेम होती चली जाती है। तो जब सेम होगी तो इलेक्ट्रॉन इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, दोनों में हो सकता है। तो बहुत क्रिस्टल क्लियर रीजन नहीं है, ठीक है, राइट। बट ज़्यादातर ये ऐसी मेंशन है कि भाई पुअर शील्डिंग होती है, ऑलमोस्ट सबके अरेंजमेंट क्या होते हैं, मतलब कौन एनर्जी सेम हो जाती है पुअर शील्डिंग की वजह से, इसलिए ऐसा एग्जिस्ट करते हैं। बट एक्सपेरिमेंटली, मतलब एक्सपेरिमेंट आप जस्टिफाई नहीं कर पाओगे क्योंकि एक्सपेरिमेंट ऑलवेज राइट होता है बेटा। तो ये जो भी कॉन्फ़िगरेशन वो सब एक्सपेरिमेंटली है बेटा, राइट। बट कहीं भी बहुत क्रिस्टल क्लियर नहीं, जैसे माना कॉपर और क्रोमियम में लिटरेचर में हर जगह मेंशन्ड है कि भाई वो ज़्यादा स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है, हाफ फील्ड या फुली फील्ड, बाकी और ज़्यादातर किसी के बारे में ऐसा बहुत क्रिस्टल क्लियर रीजन मेंशन नहीं है बेटा किसी कॉन्फ़िगरेशन के लिए। क्लियर है बेटा, राइट? ठीक है। अब इसको अगर हम याद करने का तरीका देखते हैं बेटा, मेरे को थोड़ा याद आ रहा है, ला हफ्ता, अगर हम कहते हैं ला हफ्ता वैसे ठीक है राइट या ऐसे बोलते ला हफ़्ता वरना, ऐसे कर देते हैं। ठीक है राइट डब्ल्यू इज़ टंगस्टन बेटा हाँ ठीक है ना right lanthanum hafnium titanium tungsten rhenium osmium iridium platinum gold और क्या बेटा मरकरी। तो ला हफ़्ता वरना रियोस, ऐसे एक साथ ही बोल दें, रियोस, इरादा, पलट, ऐसा कुछ है, इरादा पलट, और आगे और मार देगा या मार देगा एग्जैक्टली ऐसे कुछ है। तो ला हफ़्ता वैसे रियोस, इरादा पलट, ठीक है राइट, और मरकरी से मार देगा एग्जैक्टली और मार देगा एग्जैक्टली ऐसा, इरादा पलट मार देगा एग्जैक्टली ऐसा कुछ है। तो ला हफ़्ता वैसे या आ, क्या कहते हैं वरना रियोस इरादा पलट और मार देगा एग्जैक्टली ऐसे कुछ है। तो आप ऐसे ही याद रख सकते हैं बेटा इसमें एट यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो बताइए बच्चों थ्री डी सीरीज़ में कौन कौन से कॉन्फ़िगरेशन एग्जिस्ट नहीं करेगा? कौन याद दिलाएगा? कौन कौन सा एग्जिस्ट नहीं करेगा बच्चों बताइए?
फोर और नाइन।
फोर और नाइन वेरी गुड और five D four D series में बेटा क्या क्या कौन कौन नहीं एग्जिस्ट करेगा?
थ्री के मल्टीपल्स।
कौन? थ्री के मल्टीपल थ्री हो गए सिक्स हो गए और नाइन हो गया।
नाइन।
ट्रिक वहाँ पे यही था बेटा, जब आपने वन टू लिखा था तो थ्री के जगह फोर आया था, फोर के जगह फाइव आया था, फाइव दो बार आया था, अपनी जगह भी और फोर की जगह भी। और नीचे टेन
सर इसकी ट्रिक इसकी ट्रिक लिख रखी है मैंने बताऊँ क्या? पूरी हाँ जी हाँ जी।
किसकी ये वाली या, याद करने की? हाँ बताइए बेटा क्या है?
इसका था ला हफ्ता ताऊ वरना रे उस आयरन रॉड से पिटाई और होगी।
हाँ तो आप ऐसे याद रखते हैं क्या ला हफ़्ता ताऊ है?
हाँ उसके बाद उसके बाद है वरना रे उस अ, उस आयरन रॉड से पिटाई और होगी।
वैसे आयरन रॉड से आयरन मतलब इरिडियम
पिटा आयरन रॉड हाँ आयरन रॉड यहीं पे पूरा I R से आयरन रॉड और फिर पिटाई और होगी एच की हाँ।
आयरन रॉड पिटाई और क्या होगी? और होगी हाँ।
और होगी।
सही है सही है सही है। तो क्लास ट्वेल्व के बच्चों आप लिख सकते हो बेटा ना ला हफ़्ता ताऊ वरना रियोस आयरन रॉड पिटाई और होगी है ना? सही हो।
पर अब मैं नोट्स नहीं बना रही।
ना ना बनाने की ज़रूरत नहीं है बेटा बट याद रखने के लिए है ठीक है ना? राइट अगर ऐसा नहीं याद है तो मैं लिख के भेज दूँगा बेटा है ना? ठीक है आप वैसे याद रख सकते हो ठीक है ना? राइट क्लियर नहीं तो आपको गूगल में ही मिल जाएँगे बेटा बहुत सारे लोगों ने अलग तरीके से मिल रखे हैं आपने वैसे कर सकते हैं बेटा। कोई डाउट बेटा? और लास्ट में फाइव डी सीरीज़ में कौन सा कॉन्फ़िगरेशन एग्जिस्ट नहीं करता है बेटा? डी कौन सा नहीं करता बेटा? D eight D eight exist नहीं करता।
D eight.
अब जनरल प्रॉपर्टीज़ की बात करते हैं बेटा राइट तो मेटेलिक करेक्टर बेटा क्या होता है? राइट ठीक है, ये हाँ, सारे के सारे बेटा पहली बात तो मेटल्स होते हैं। इन सब की हाई इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बेटा राइट जो इंपॉर्टेंट होगा मैं बता दूँगा। हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ होगी डक्टिलिटी मेलिबिलिटी ये सब आपने पढ़ा होगा लस्टर थर्मल कंडक्टिविटी ठीक है राइट इसमें मरकरी ही क्या होता है बेटा? ज़्यादातर सब सॉलिड होते हैं। मरकरी क्या होता है बच्चों? लिक्विड बेटा, है ना? मरकरी क्या होता है बेटा? लिक्विड तो डी ब्लॉक एलिमेंट में मरकरी इज़ लिक्विड बेटा। ये सारे के सारे बेटा ज़्यादातर जो हमने पढ़ा है सॉलिड स्टेट में बीसीसी एफसीसी एचसीपी कौन लेटिस बनाते हैं। ठीक है राइट क्लियर है बेटा राइट ठीक है। और presence of unfilled d orbital favours the covalent bonding हमने अभी देखा था बेटा, जब आप कोऑर्डिनेशन कंपाउंड बन करते हो या बॉन्डिंग करते हो तो वहाँ पे कोवलेंट बॉन्डिंग हुई थी। तो हाफ़ फिल्ड या अन जो ये कम्प्लीटली अनफिल्ड जो डी सबशेल होगा तो उसकी वजह से क्या होगा बेटा कोवलेंट बॉन्डिंग होगी या क्या होगी बेटा मेटेलिक बॉन्डिंग होगी। ठीक है राइट तो इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं है बेटा मेटेलिक बिहेवियर में, ये आप जानते हैं पहले से ही। ठीक है राइट कि they all are metal they all are solid except क्या है बेटा राइट मरकरी आप सारी प्रॉपर्टीज़ लिख सकते हैं उसमें, जो भी आपने क्लास टेंथ में पढ़ा है हाई टेंसाइल डक्टिलिटी सोनरस ये और वो। हाई हीट हाई या good conductor of heat and electricity बेटा राइट नेक्स्ट है बेटा हाई मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट बेटा हाँ ठीक है राइट तो इनकी क्या होती है मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है बेटा हाई होता है, हम सभी को पता है, ठीक है राइट अब क्या करते हैं बेटा, अब ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, जितने ज़्यादा बेटा यूजली क्या होता है हाफ़ फील्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उतना क्या होता है बेटा, उसकी मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होता है। तो अगर आप देखिए, जब आप कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे ना बेटा तो क्रोमियम में सब में क्रोमियम का कॉन्फ़िगरेशन अभी लिखा था four S one three D five तो all are half filled electron तो जितना ज़्यादा हाफ़ फिल्ड इलेक्ट्रॉन होगा बेटा, उसका मेल्टिंग पॉइंट या बॉइलिंग पॉइंट उतना ज़्यादा होगा। तो याद रखेंगे बेटा फॉर डी ब्लॉक एलिमेंट जो मेल्टिंग पॉइंट है, ठीक है राइट वो जात, वो कहाँ तक इंक्रीज करता है बेटा? क्रोमियम वाले ग्रुप तक एग्जिस्ट करता है। क्रोमियम के नीचे आता है बेटा मॉलिब्डेनम, उसके नीचे आता है बेटा टंगस्टन। यहाँ तक इंक्रीज करता है क्योंकि नंबर ऑफ़ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बढ़ते जाते हैं। कोवेलेंट बॉन्ड बनाने की टेंडेंसी क्या होती है? बढ़ती है। या मेटेलिक बॉन्ड की स्ट्रेंथ भी क्या होती है बेटा? ज़्यादा होती है। तो जब आप ग्रुप नंबर थ्री से तो स्कैंडेनियम होगा, फिर क्या आता है बेटा? टाइटेनियम, फिर वनेडियम, फिर आता है वनेडियम के बाद क्या आता है बच्चों? क्रोमियम। हाँ फिर आता है बेटा क्या? क्रोमियम। तो क्रोमियम तक तो क्या करेगा बेटा? आ, क्रोमियम तक तो इंक्रीज करेगा, उसके बाद फिर क्या करता है बेटा? डिक्रीज होने लग जाता है ये।
ठीक है, और लोवेस्ट मेल्टिंग पॉइंट किसका होगा बच्चों बताइए, किस ग्रुप का लोवेस्ट मेल्टिंग पॉइंट होगा? जिंक, कैडमियम और मरकरी बेटा। जिंक, कैडमियम, मरकरी में क्या कोई अनपेड इलेक्ट्रॉन होगा बच्चों? आंसर यस या नो? नहीं, कोई भी अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं होगा बेटा, तो उनका मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है बेटा? लोवेस्ट होता है। ठीक है, ड्रॉपर वाले बच्चों अगर आपको याद है बेटा, हमने जब जिंक को या मरकरी को हम वो करते थे, लिक्वेशन से सेपरेट करते थे मेटलर्जी में, है ना, राइट। तो आप इसको आ, इनका बॉइलिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है बेटा? कम होता है, क्योंकि इनका कोई भी अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं है बेटा। ठीक है, यहाँ पे एक एक्सेप्शन है बेटा, एम एन पे भी क्या होता है, एम एन का कॉन्फ़िगरेशन अगर आप देखोगे 25 इलेक्ट्रॉन होते हैं बेटा, तो four S two three D five होता है। अब इसमें भी फाइव अनपेड इलेक्ट्रॉन होते हैं, बट इसका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट लो होता है ड्यू टू कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर। उसके स्ट्रक्चर के कॉम्प्लेक्सिटी में यही मैं बता रहा था बेटा, बहुत ज्यादा कुछ क्लियर रीजन नहीं कहीं भी मेंशन्ड है इन एलिमेंट्स के बारे में, तो ऐसे वेग सी लाइन बहुत ऐसे गिवन है। तो due to complex structure it is unable to form metallic bond और कोवलेंट बॉन्ड। तो प्लीज बस याद रखिएगा कि क्रोमियम तक तो बेटा क्या करता है, इंक्रीज करता है, फिर अचानक एम एन पे क्या करता है बेटा, डिक्रीज करता है, फिर आयरन से इंक्रीज करेगा और लास्ट तक डिक्रीज करता चला जाएगा बेटा। तो सबसे कम किसका है, जिंक का बेटा मेल्टिंग पॉइंट क्या है, सबसे कम है, 422, 420 डिग्री सेल्सियस बेटा। तो अप टू क्रोमियम तक इंक्रीज करेगा, फिर अचानक डिप करेगा बेटा एम एन पे, फिर इंक्रीज करेगा फर्दर आयरन पे, और फिर कंटिन्यूटी में क्या करता जाएगा बेटा, डिक्रीज करता चला जाएगा। क्लियर है बेटा? क्लियर है बच्चों?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है बेटा, राइट, ठीक है, सभी को क्लियर है? अजीत क्लियर है तुम्हें? यस या नो बेटा? करेक्ट बेटा। नेक्स्ट है एटॉमिक रेडियस बेटा, हाँ ठीक है, राइट। ये हमने बेटा, ये ज्यादातर पीरियोडिक प्रॉपर्टीज में पढ़ाया जाता है बेटा, राइट। ड्रॉपर के साथ हमने डिस्कस किया था, बट यहाँ भी मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। थ्री डी सीरीज में मेनली बेटा क्वेश्चन पूछता है, तो मैं बार बार बोल रहा हूँ। तो क्या करना है बेटा आपको, होता क्या है यहाँ पे, जब आप अलोंग द पीरियड मूव करते हैं तो जनरली क्या होता है बेटा, साइज डिक्रीज करता है, हम सभी को पता है, क्योंकि जेड इफेक्टिव इंक्रीज करता है, मतलब न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज करता है। तो होता क्या है बेटा, स्कैंडियम टू वनेडियम तक जब क्या होगा, साइज डिक्रीज करेगा, क्योंकि जेड इफेक्टिव, जेड इफेक्टिव का मतलब न्यूक्लियर चार्ज वो बढ़ता जाता है बेटा। तो जैसे जैसे न्यूक्लियस का चार्ज बढ़ता जाएगा, जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होगा उसको अपनी तरफ और खींचेगा, तो जब खींचेगा तो साइज और भी क्या होता जाएगा बेटा, छोटा होता चला जाएगा। लेकिन जब आप यहाँ पहुँचेंगे तो यहाँ सिचुएशन अब बदलने लगेगी। रीजन क्या होगा बेटा, जब आप क्रोमियम में पहुँचेंगे ना, तो क्रोमियम में क्या होगा, इसके यहाँ तक अब क्या होगा, हर एक में एक सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन आ चुका होगा।
और अब क्या होगा जब सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन आएगा, अब इनमें क्या हो जाएगा बेटा, क्योंकि अब इलेक्ट्रॉन आ जाएँगे, अब इनमें रिपल्सन शुरू हो जाएगा। और अब इसके आगे पेयरिंग भी शुरू हो जाएगी। तो यहाँ पे क्या होगा बेटा, अब सारे के सारे जो ऑर्बिटल हैं, सब में एक एक इलेक्ट्रॉन है, अब इनमें आपस में रिपल्सन हो जाएगी। तो जो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन है, वो तो रेडियस को इंक्रीज कर रहा होगा, साइज़ को बढ़ा रहा होगा, दूर जाना चाह रहा होगा। लेकिन जो जेड इफ़ेक्टिव है, वो साइज़ को डिक्रीज कर रहा होगा। तो वो क्या करेगा बेटा, ये दोनों एक दूसरे को काउंटर बैलेंस करते हैं, जेड इफ़ेक्टिव का इंक्रीज होना और इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन का भी इंक्रीज होना। तो ये तो रेडियस बढ़ाता है और ये रेडियस डिक्रीज करता है तो ये दोनों आपस में एक दूसरे को काउंटर बैलेंस करते हैं और साइज़ बढ़ता नहीं, साइज़ ऑलमोस्ट क्या होता है, कांस्टेंट हो जाता है। ठीक है, राइट। और क्या है, राइट, ठीक है बच्चों, राइट। तो क्या होगा बेटा, फिर साइज़ क्या होगा, ऑलमोस्ट क्या होता है बेटा, कांस्टेंट हो जाता है। और लास्ट में क्या होता है बेटा, पेयरिंग हो जाएगी इलेक्ट्रॉन की, तो पेयरिंग होने से रिपल्सन ज्यादा बढ़ जाएगा, तो आगे जाके रिपल्सन, इलेक्ट्रॉन का रिपल्सन डोमिनेट कर जाता है किससे बेटा, जेड इफेक्टिव से। तो होता क्या, ये तीन पार्ट में सिचुएशन है बेटा। पहले थ्री एलिमेंट में जेड इफेक्टिव डोमिनेट करता है, आगे के एलिमेंट्स में बेटा जेड इफेक्टिव इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन आपस में काउंटर बैलेंस करता है, और लास्ट में बेटा क्या होता है, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन बढ़ जाता है और साइज क्या करता है बेटा, इंक्रीज कर जाता है as compare to Z effective. तो ये क्या है, ये मैंने यहाँ पे सीरीज लिखी बेटा, राइट, इसका साइज को, साइज का सीरीज लिखा हुआ है। जनरली ऐसे ही याद करने का तरीका है, स्कूटी में जिंक ऐसे लिखा हुआ है, स्कूटी में जिंक वैसे बराबर, सारे के सारे बराबर हो गए, कोई नहीं या को नहीं, जो भी बोलना है। स्कूटी में जिंक वैसे, तो चार तो ऐसे हो गए, बराबर को नहीं, है ना, ये आगे को नहीं आ गया। So this is how you can learn क्या बेटा साइज, और पूछ सकता है कि क्यों बराबर होता है, तो आप बता सकते हैं क्यों क्यों इक्वल होता है बेटा, क्योंकि जेड इफेक्टिव इक्वल बैलेंस्ड हो जाता है किससे, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन से बेटा, ठीक है, राइट। फिर आता है बेटा डाउन द ग्रुप, ठीक है, राइट। अगर हम डाउन द ग्रुप या along the down the group की बात करते हैं बेटा, राइट, तो जनरली जब आप डाउन द ग्रुप करते हो बेटा तो साइज इंक्रीज करता है, हमने देखा है, क्योंकि नंबर ऑफ शेल इंक्रीज करने लग जाते हैं बेटा, ठीक है, राइट। तो अगर ग्रुप थ्री की बात करते हैं बेटा, तो ग्रुप थ्री में कोई एक्सेप्शन नहीं है, डाउन द ग्रुप इंक्रीज करता है बेटा। बट ग्रुप फोर में या उसके बियॉन्ड बेटा, ग्रुप फोर से ग्रुप ट्वेल्व तक, जो फोर डी और जो फाइव डी सीरीज़ है बेटा, इनके साइज़ ऑलमोस्ट क्या होते हैं बेटा, सेम हो जाते हैं। मैं रिपीट कर रहा हूँ, फोर्थ ग्रुप से लेके बेटा ट्वेल्थ ग्रुप तक लेके साइज़ जो होता है फोर डी और फाइव डी का क्या ऑलमोस्ट इक्वल होता है और बड़ा होता है थ्री डी से। अब ये इक्वल क्यों होता है? क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, पुअर स्क्रीनिंग होती है एफ़ ऑर्बिटल की, जिसको हम लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं। ठीक है, राइट। तो इसलिए साइज़ ऑलमोस्ट क्या होता है बेटा, सेम हो जाता है। तो पूछेगा कि why size is almost same zirconium और हाफनियम का, तो बोलेंगे due to poor shielding of F orbital, या हम लिख देंगे बेटा लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन। क्लियर है बेटा? साइज़ क्लियर है बच्चों? साइज़ का क्लियर है? यस या नो बच्चों, क्लियर है?
हाँ जी सर।
सिर्फ जर्कोनियम और हाफियम का इक्वल है क्या मतलब पूरे थ्री डी और फोर डी?
नहीं, पूरे में आगे जैसे अब इसके आगे लेके जाओगे ना तो आगे क्या हो जाएगा, टाइटेनियम के आगे क्या आएगा, वनेडियम, वनेडियम के नीचे जो आएँगे दो एलिमेंट उनके भी सेम हो जाएँगे। ठीक है ना, राइट।
ओके सर.
सभी में followed same trend follows from five to twelve, मतलब फोर टू ट्वेल्व तक सेम ट्रेंड फॉलो होगा बेटा। ठीक है, राइट। फिर है बेटा डेंसिटी, हाँ ठीक है, राइट। अब डेंसिटी क्या करता है बेटा, जनरली जब अलोंग द पीरियड मूव करते तो डेंसिटी बेटा इंक्रीज करती है। ठीक है, राइट। डेंसिटी क्या करती है, इंक्रीज करती है। और डेंसिटी डी ब्लॉक की बेटा इन बिटवीन एस और पी ब्लॉक होती है, तो इसका क्वेश्चन पूछता नहीं ज्यादातर। ठीक है, राइट। ओस्मियम पूरे पीरियोडिक टेबल में बेटा ओस्मियम की डेंसिटी सबसे ज्यादा होती है, ओस्मियम हैज मैक्सिमम डेंसिटी बेटा। ठीक है,
ओस्मियम में ओजी ओस्मियम का कंपाउंड बनता है कोई?
हाँ बेटा बनता है, ओस्मियम का कंपाउंड बनता है, और वो ऐसे पूछता है, क्वेश्चन अभी आएगा ओस्मियम पे, कौन सा element maximum oxidation state show करता है पूरे पीरियोडिक टेबल में, तो आंसर है बेटा ओस्मियम, है ना।
ऑस्मियम।
तो पूछता है बेटा वो क्वेश्चन, वो क्वेश्चन आता है इससे ओस्मियम से। ठीक है बेटा, राइट, क्लियर है बेटा, राइट, ठीक है। नेक्स्ट है बेटा आयनाइजेशन एंथैल्पी, ये भी हम लोग आ, उसमें पढ़ते हैं बेटा, पीरियोडिक प्रॉपर्टीज में पढ़ते हैं, ये हमें पता है बेटा। जो आयनाइजेशन एनर्जी होती है अलोंग द पीरियड तो इंक्रीज करती है बेटा, और डाउन द ग्रुप क्या करती है बेटा, डिक्रीज करती है। सारे एलिमेंट की बेटा ionization energy between six to ten electron volt होती है बेटा, और इंक्रीज करती है अलोंग द पीरियड जो मैं बताया due to increase in nuclear charge. ठीक है, राइट, क्लियर है बेटा, राइट।
Yes.
ठीक है राइट और डाउन द ग्रुप बेटा डिक्रीज करती है क्योंकि साइज़ क्या करता है बेटा? इंक्रीज करता है बेटा। ठीक है राइट अब हम कहते हैं यहाँ पे एक और रीजन है बेटा आयनिस एनर्जी इंक्रीज करने का, क्योंकि पुअर शील्डिंग होती है किसकी बेटा? शील्डिंग जो होती है डी ऑर्बिटल की वो पुअर होती है तो न्यूक्लियर चार्ज और ज़्यादा बढ़ता है बेटा तो न्यूक्लियर चार्ज और ज़्यादा इंक्रीज कर जाता है, इसलिए आयनिस एनर्जी और ज़्यादा बढ़ जाती है बेटा। ठीक है राइट तो अगर हम यहाँ पे लिखते हैं बेटा, ये ट्रेंड्स याद रखिएगा बेटा, ये इंपॉर्टेंट है। ग्रुप थ्री में बेटा डाउन अगर हम ग्रुप थ्री की बात करते हैं, ठीक है अलोंग द पीरियड तो इंक्रीज ही करता है बेटा, कोई एक्सेप्शन नहीं है, ठीक है राइट अगर हम ग्रुप्स के बात करते हैं बेटा राइट तो scandium down the group decrease करता है बेटा तो इसमें कोई एक्सेप्शन नहीं बेटा थ्री डी सीरीज़ की ज़्यादा होगी फोर डी और फाइव डी की। अब याद करने का तरीका बता रहा हूँ बेटा मैं फाइव सिक्स टेन क्या सॉरी फोर फाइव सिक्स और टेन बेटा इंपॉर्टेंट है ये। फोर फाइव सिक्स और टेन बेटा हाँ तो याद रखना, अब ट्रेंड बिल्कुल उल्टा हो जाएगा। ग्रुप थ्री से ग्रुप ट्वेल्व तक जाते हैं डी ब्लॉक में तो ग्रुप थ्री में तो कोई दिक्कत नहीं, डाउन द ग्रुप डिक्रीज करता है, बट फोर फाइव सिक्स और टेन, इसके आगे के तीन और सीधे फिर टेन वाला, सीरीज़ बिल्कुल उल्टी कर देना, ठीक है राइट। और फिर सेवन एट नाइन जो बचे हुए हैं, इलेवन और ट्वेल्व, उन सब में क्या कर देना बेटा, थ्री डी बीच में कर देना, फोर डी और फाइव डी के बीच में क्या कर देना, थ्री डी बीच में कर देना, फोर डी और फाइव डी के बीच में। जैसे अगर मैं ऐसे क्वेश्चन पूछता हूँ, कॉपर, सिल्वर और गोल्ड, बताइए आयनिस एनर्जी के ऑर्डर में इंक्रीज करिए। एससी के बाद बेटा, एससी के बाद तो ये एरो बना रखा है बेटा मैंने, स्कैंडिनियम, ईट्रियम बेटा, ईट्रियम, वाई बेटा ईट्रियम। कौन बताएगा बेटा इसका ऑर्डर बताइए, कॉपर, सिल्वर और गो, उसमें सबसे ज्यादा किसका ज्यादा होगा, आयनिस एनर्जी सबसे ज्यादा किसकी होगी बच्चों? जपन क्या होगा आंसर बेटा? सबसे ऊपर क्या आता है बेटा? सबसे ऊपर आता है कॉपर, कॉपर के नीचे सिल्वर और फिर गोल्ड। ये है थ्री डी, ये है फोर डी और ये है फाइव डी। तो सबसे ज्यादा किसका आ गया? फाइव डी का, तो गोल्ड का सबसे ज्यादा हो गया। उसके बाद किसका आएगा जपन बीच में?
सिल्वर।
कॉपर का। किसका आएगा? कॉपर का, क्योंकि थ्री डी बीच में है। और फिर क्या आएगा लास्ट में? सबसे कम किसका होगा?
सिल्वर।
सिल्वर का। समझ में आ रहा है बच्चों के नहीं आ रहा बेटा बताइए?
आ रहा है सर।
ठीक है, right, okay. So please three D में थर्ड ग्रुप में कोई एक्सेप्शन नहीं है बेटा। फोर फाइव सिक्स और टेन में ऑर्डर बिल्कुल उल्टा कर दीजिएगा, जो बचे हुए हैं उसमें ऑर्डर ऐसे बीच में थ्री डी को बीच में कर दीजिएगा, फोर डी और फाइव डी के बीच में।
अब यहाँ से बेटा ये चैप्टर ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है बेटा। मैक्सिमम क्वेश्चन आपको अब यहाँ से मिलेंगे कुछ क्वेश्चंस ऑक्सीडेशन स्टेट से बेटा हाँ। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस पूरे इस चैप्टर में बेटा राइट ऑक्सीडेशन स्टेट बेटा क्या शो करते हैं? एक तो ये वेरिएबल शो करते हैं बेटा। वेरिएबल इसलिए शो करते हैं बेटा क्योंकि जो एन एस है और एन माइनस डी की जो एनर्जी वो कंपेरेबल होती है ऑलमोस्ट क्या होती है बेटा? सेम होती है due to poor shielding of d orbital बेटा। मैं जो भी एक्सप्लेन कर रहा था जब उत्सव तुमने पूछा था तो सिंस इनकी एनर्जी बेटा ऑलमोस्ट सेम है तो हर कोई रिएक्शन में पार्ट ले सकता है। हमने क्लास ट्वेल्थ के बच्चों, अगर आपको याद है बेटा, हमने वो देखा था, क्या कहते हैं, हम माइग्रेट कराते थे, इलेक्ट्रॉन को बाहर लेके जाते थे, है ना? राइट थ्री डी और फोर डी में, थ्री डी और फोर एस में जंप करते थे, जंप कराते थे। तो क्या करते हैं बेटा, राइट ठीक है, सिंस इनकी एनर्जी सेम है, इसीलिए क्या करते हैं बेटा, ये वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं।
Yes.
तो पहला क्वेश्चन ही पूछता है कि why this show variable oxidation state, so this is the reason due to poor shielding of d orbital energy of ns n minus one d are comparable बेटा, ये उसका रीजन है, राइट। आप ध्यान दीजिएगा बेटा, इंपॉर्टेंट है। जैसे जैसे आप क्या करेंगे एम एन तक बढ़ते जाएँगे बेटा, हाँ ये प्लस थ्री से स्टार्ट करेंगे, मैक्सिमम फिर प्लस फोर, फिर प्लस फाइव, फिर प्लस सिक्स, प्लस सेवन बेटा। तो याद रखेंगे बेटा, right, three D series maximum oxidation states कौन शो करता है बेटा, प्लस सेवन, और वो कौन शो करता है, एम एन। तो यहाँ तक बढ़ाते हुए आइए, इसके बाद आप डिक्रीज करते हुए चले जाइए बेटा। जिंक सिर्फ प्लस टू शो करता है बेटा, copper plus one plus two दोनों शो करता है। हमें आयरन पता है बेटा प्लस टू प्लस फोर दोनों शो करता है, plus sorry plus two plus three, but plus four और प्लस सिक्स दोनों रेयर है बेटा, बहुत कम शो करता है। तो अगर मैं आपसे पूछता हूँ which is the most common oxidation state of this, of this series बेटा, तो क्या आंसर बोलोगे? Which is the most common oxidation state?
Plus two plus four.
Plus two, है ना। आप देखो क्या प्लस टू सभी शो करते हैं कि नहीं शो करते? Almost plus two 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 बेटा, एक इसको स्कैंडिनियम को छोड़ के बेटा, तो मोस्ट कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है? प्लस टू है बेटा, राइट। और कोई पूछ ले बेटा कि which element which shows maximum oxidation state transition element, तो वो रूथियम है बेटा या ओस्मियम है, दोनों का प्लस एट होता है बेटा। क्या होता है? प्लस एट। किसी एक आध लिटरेचर में बेटा इरिडियम भी मेंशन्ड है प्लस नाइन, बट वो एनसीईआरटी में नहीं है तो इसीलिए वो एक्सेप्ट नहीं करते हैं। तो हम रूथियम या ओस्मियम को बोलेंगे बेटा कितना प्लस एट शो करता है, R U O four O S O four बेटा, राइट। तो आप सोच सकते हैं यहाँ पे प्लस एट ऑक्सीडेशन स्टेट आएगा बेटा।
क्लियर है बेटा? तो बताइए which element shows maximum oxidation state बेटा थ्री डी सीरीज़ में?
आर यू और ओ एस।
थ्री डी सीरीज़ बोला है मैंने बेटा, राघव थ्री डी सीरीज़ में मैक्सिमम कौन सा करेगा?
मैंगनीज।
एम एन है ना?
मैंगनीज।
और कॉमन ऑक्सीडेशन मोस्ट कॉमन कौन सा होगा बेटा? प्लस टू क्या हो जाएगा? प्लस टू बेटा। क्लियर है बच्चों? ठीक है राइट अब देखिए बेटा हाँ यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे बेटा राइट ठीक है। पहला है बेटा ये राइट ठीक है। सारे के सारे एन माइनस वन जो डी इलेक्ट्रॉन है बेटा, वो बॉन्डिंग में बॉन्डिंग में पार्ट नहीं लेते। कोई ज़रूरी नहीं कि सारे के सारे बॉन्डिंग में पार्ट ले बेटा हाँ। ठीक है राइट यहाँ पे जो अगर आप देख पा रहे हैं बेटा, ये ऐसा कंपाउंड है जहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है बेटा? प्लस सिक्स है, जो मैंने बोला था रेयर है ये। कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है ये। K two F E O four बेटा तो ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आएगा इसमें? प्लस फोर प्लस सिक्स आ जाएगा बेटा। ठीक है राइट अब देखिएगा ध्यान से बेटा, यहाँ से इंपॉर्टेंट है बेटा। जब हम एस सी से सी आर तक मूव करते हैं बेटा हाँ स्कैंडिनियम टाइटेनियम वनेडियम और क्रोमियम तो जब हम इधर से इधर मूव करते हैं सी आर तक तो ध्यान देना बेटा लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट जो है, ठीक है राइट वो लेस स्टेबल होती है किससे बेटा? हाइयर ऑक्सीडेशन स्टेट से। What I mean to से जब आप अगर इधर जाते हैं तो क्रोमियम का जो हाइयर ऑक्सीडेशन स्टेट है, वो ज़्यादा स्टेबल होगा इससे बेटा लोअर से। Plus three will be more stable than क्या बेटा? प्लस टू टाइटेनियम का plus four will be more stable than plus three बेटा। लेकिन इसके बियॉन्ड अगले जो पाँच एलिमेंट है जिंक तो एक ही शो करता है बेटा प्लस टू इसके बियॉन्ड जितने भी है बेटा, वहाँ पे लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा स्टेबल होता है compare to higher oxidation state तो अगर पूछेगा एम एन प्लस टू ज़्यादा स्टेबल है कि प्लस थ्री तो आंसर बोलेंगे बेटा प्लस टू ज़्यादा स्टेबल है किससे बेटा? प्लस थ्री से। क्योंकि जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाते हैं ना बेटा इलेक्ट्रॉन को निकालने मुश्किल हो जाता है क्योंकि आयनस एनर्जी बढ़ जाती है। इसीलिए क्या होता है बेटा राइट सी आर तक तो क्या होता है हाइयर स्टेबल होता है लोअर से बट बियॉन्ड सी आर क्या होता है बेटा लोअर ज़्यादा स्टेबल होता है किससे बेटा हाइयर से। ठीक है राइट दूसरी बात जो यहाँ पे एक और बात जो हमें याद रखनी है बेटा राइट क्या लिखा हुआ है बेटा? Higher oxidation state of four D और five D series is generally more stable than three D series बेटा। डाउन द ग्रुप जब हम जाते हैं तो हाइयर ऑक्सीडेशन स्टेट जो शो करते हैं एलिमेंट्स थ्री डी और फोर डी के, वो ज़्यादा स्टेबल होते हैं किससे बेटा? थ्री डी सीरीज़ से।
क्लियर है बेटा? जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम कहते हैं क्रोमियम के नीचे आता है बेटा, अगर मैं कहता हूँ, अगर यहाँ पे लिखता हूँ मैं, क्रोमियम के नीचे आता है क्या है बेटा? मॉलिब्डेनम, उसके नीचे टंगस्टन। तो अगर मैं ये कहता हूँ प्लस सिक्स और ये प्लस सिक्स और ये प्लस सिक्स, तो बताइए क्या इसमें से कौन सा प्लस सिक्स ज्यादा स्टेबल होगा? सी आर ज्यादा स्टेबल होगा कि एम और डब्ल्यू ज्यादा स्टेबल होंगे बेटा? हमने क्या बोला, higher oxidation state four D और फाइव डी सीरीज की ज्यादा स्टेबल होती है थ्री डी सीरीज से बेटा। तो कौन से ज्यादा स्टेबल होंगे बच्चों? एम ओ और डब्ल्यू जो होगा वो ज्यादा स्टेबल होगा किससे बेटा? सॉरी हायर लिखना था मुझे, सिक्स लिखना था यहाँ पर, सिक्स लिखना था। तो हायर वाला क्या होगा बेटा? ज्यादा स्टेबल होगा टंगस्टन और मॉलिब्डेनम का एज कंपेयर टू क्रोमियम बेटा। तो यहाँ पे यही लिखा हुआ है बेटा, higher oxidation state of four D five D series are generally more stable than those of three D series. यहाँ पे प्लस सिक्स लिखा है, यहाँ पे प्लस सेवन लिखा है बेटा, फोर डी ऐसे फाइव डी लिखा हुआ है, more stable than C R क्या बेटा? प्लस सिक्स से ज्यादा स्टेबल है। क्लियर है बेटा? यस या नो बच्चों?
Yes sir.
ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन ऐसे पूछेगा, अगर मैं यहाँ पे ऐसे लिखता हूँ बेटा सी आर टू ऐसे ऐसे लिख दूं मैं, सी आर प्लस सिक्स लिख देता हूँ ऐसे, या ऐसे लिख दिया, चलो सी आर ओ फाइव लिख दिया मैंने, है ना, फॉर एग्जाम्पल। ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है बेटा? प्लस सिक्स, और यहाँ एम ओ ओ थ्री लिख दिया मैंने, मॉलिब्डेनम, ये भी प्लस सिक्स है। तो आप मुझे बता सकते हैं बेटा इसमें से कौन अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, C R O plus five, C R O five वाला कि एम ओ थ्री वाला बेटा? याद रखेंगे बेटा C R O five exception है ऑक्सीडेशन स्टेट का, उसका ऑक्सीडेशन स्टेट बेटा प्लस सिक्स होता है, और एम ओ ओ थ्री में भी तो हमें कोई दिक्कत नहीं, तो कैलकुलेट कर सकते हैं, भी प्लस सिक्स होता है। अब मैं आपसे पूछूं कि which is better oxidising agent बेटा, सी आर ओ फाइव कि एम ओ ओ थ्री वाला बेटा? कौन ज्यादा स्टेबल है बेटा बताइए? प्लस सिक्स पे कौन ज्यादा स्टेबल है, सी आर की एम ओ बेटा? कौन ज्यादा स्टेबल है बच्चों बताइए? एम ओ क्या स्टेबल है उत्सव? एम ओ। तो एम ओ ज्यादा स्टेबल है, सी आर लेस स्टेबल है, तो सी आर तो कन्वर्ट होना चाहेगा, प्लस सिक्स से प्लस थ्री में जाना चाहेगा, है कि नहीं? क्यों राघव?
Yes sir.
Yes sir.
जो ज्यादा स्टेबल हो गया बेटा वो तो कन्वर्ट ही नहीं होना चाहेगा ना, वो तो उसी फॉर्म में रहना चाहेगा कि नहीं रहना चाहेगा बच्चों बताइए? तो सी आर क्या है बेटा? लेस स्टेबल है हाइयर ऑक्सीडेशन स्टेट में, इसका मतलब ये इलेक्ट्रॉन लेके लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट में जाना चाहेगा क्योंकि वहां वो ज्यादा स्टेबल था।
तो इसीलिए क्या होगा बेटा, जो सी आर सिक्स होगा या एम एन जो सेवन होगा, वो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं एज कंपेयर टू मॉलिब्डेनम और टंगस्टन के ऑक्साइड बेटा। ठीक है राइट इसीलिए हम सी आर और एम एन को ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बोलते हैं, उनके ऑक्साइड्स को, जैसे के एम एन ओ फोर या सॉल्ट जो होता है। अगर आप देखो यहाँ पे ये लिखा, दस C R plus six C R six है और M N plus seven are strong oxidising agent whereas M O three and W O three are not बेटा। सान्या क्लियर है बेटा ये?
हाँ जी सर।
सो तो नहीं रहे हो बेटा हाँ?
नहीं नहीं।
ठीक है बेटा राइट देखिए बेटा हाँ इसमें बोर्ड से बोर्ड में भी क्वेश्चन आएगा बेटा एक्सप्लेन करने को आएगा रीजनिंग आएगा कभी कभार, है ना? रीजनिंग अलग अलग वाला, अगला वाला क्वेश्चन अभी मैं दिखा रहा हूँ जो आ चुका है काफ़ी बार, ठीक है? जेई में भी और बोर्ड में भी आया हुआ है। ठीक है राइट अगर आप देखो, अगर मैं कॉम्प्लेक्स पूछता हूँ एन आई सी ओ फोर तो सानिया क्या ऑक्सीडेशन स्टेट होता है एन आई सी ओ फोर में एन आई का? अभी पढ़ा है बेटा हमने कोऑर्डिनेशन कंपाउंड कल ही।
प्लस फोर होगा।
हाँ राघव?
प्लस फोर होगा।
क्यों प्लस फोर होगा बेटा? कार्बोनिल पे क्या कोई चार्ज था? सिनर्जिक बॉन्डिंग कल ही एक्सप्लेन किया था मैंने सिनर्जिक बॉन्डिंग याद आया आपको?
नो ज़ीरो होगा। यस सर
फिर ऐसे क्यों बोल रहे हो बेटा प्लस फोर क्या कार्बोनिल पे कोई चार्ज था क्या?
no sir
नहीं। तो ज़ीरो ऑक्सीडेशन स्टेट है। बट ये तभी भी ज़्यादा स्टेबल है। लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट पूछेगा क्या N I zero oxidation state show करता है? आंसर है यस बेटा। क्या सी आर ज़ीरो शो करता है? हमने कल देखा था ज़ीरो शो करता है सी आर भी। एफ़ ई भी ज़ीरो शो करता है। तो याद रखेंगे बच्चों ड्रॉपर वाले बच्चों सीओ यहाँ पे क्या है बेटा, कोई चार्ज नहीं होता, इनको कॉम्प्लेक्स कंपाउंड कहते हैं। तो ये ज़ीरो ऑक्सीडेशन स्टेट है बट यहाँ पे क्या होता है बेटा, एक बॉन्डिंग होती है जिसको हम बोलते हैं सिनर्जिक बॉन्डिंग। क्या कहते हैं? Sania synergic bonding. Synergic bonding क्या था? ठीक है राइट क्या बताया था मैंने कल सिनर्जिक बॉन्डिंग में? नहीं, इसमें नहीं है बेटा, है ना? ठीक है राइट ड्रॉपर वाले बच्चों, आप ऐसे ही याद रखिएगा बेटा, क्या होते हैं? एन आई सी ओ फोर या F E C O four F E C O five बेटा, ये क्या होते हैं? ये जो सी ओ होता है बेटा, ये लीगेंड होता है, ये क्या करता है? कार्बन इलेक्ट्रॉन इसको देता भी है निकल को और निकल से इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट भी करता है कार्बन। तो डबल बॉन्ड होता है, एक सिग्मा बॉन्ड भी होता है पाई बॉन्ड भी होता है। तो यहाँ पाई एक्सेप्टर भी होता है और सिग्मा बॉन्डिंग भी करता है, दोनों करता है। इसी बॉन्डिंग को हम क्या कहते हैं बेटा? सिनर्जिक बॉन्डिंग कहते हैं। नहीं, Utsav it is not a bidentate ligand बेटा बाईडेंटेट नहीं है मोनोडेंटेट लिगेंड है बट इसको कहते हैं सिनर्जिक बॉन्डिंग कहते हैं, ठीक है राइट बेसिकली क्या होता है?
जो कार्बन होता है उस पे इलेक्ट्रॉन होते हैं बेटा, वो अपने इलेक्ट्रॉन इसको भी इसको दे देता है, क्या कहते हैं, ये ऐसा कुछ होता है, ये ऐसी बॉन्डिंग होती है। कार्बन पे दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, अगर हम कार्बन मोनोऑक्साइड बनाएँगे तो ये डबल बॉन्ड बनाया, एक इसमें कोऑर्डिनेट बॉन्ड होता है, तो कार्बन के दो ही इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में ये दो रह जाते हैं बेटा, तो ये दो इलेक्ट्रॉन रह जाते हैं, ये दोनों इलेक्ट्रॉन इस एम के जो वेकेंट ऑर्बिटल है मेटल को उसमें ट्रांसफर कर देगा। और सिमिलरली क्या होगा, मेटल पे जो डी और डी सबसेल में जो उसके इलेक्ट्रॉन है वो इसको और सप्लाई कर देगा, किसको, कार्बन को दे देगा। तो यहाँ पे सिग्मा बॉन्ड भी बनता है और पाई बॉन्ड भी बनता है। इसी को क्या कहते हैं बेटा, सिनर्जिक बॉन्ड कहते हैं। इसीलिए मॉलिक्यूल क्या होता है, ज्यादा क्या होता है बेटा, स्टेबल होता है। तो it is not a bidentate ligand उत्सव, ये बाइडेंटेट लिगेंड नहीं है बेटा, ये मोनोडेंटेट लिगेंड ही होता है बेटा, ठीक है, राइट। दूसरी बात बेटा, अगर ऑक्सीडेशन नंबर बेटा कम होगा तो कंपाउंड आयनिक होगा। हायर ऑक्सीडेशन स्टेट वाला क्या होता है बेटा, कोवलेंट होता है। हमें पहले से पता है कि जितना ज्यादा चार्ज होगा उसकी पोलराइजिंग पावर उतनी ज्यादा होगी बेटा, कोवलेंट करेक्टर भी ज्यादा होगा, ठीक है, राइट। <clears throat> नेक्स्ट है higher oxidising oxidation state forms oxide of fluoride बेटा याद रखना, अगर हायर ऑक्सीडेशन स्टेट का कोई कंपाउंड बनाना है तो इसका मतलब वो क्या है बेटा, फ्लोरीन या ऑक्सीजन ही होता है, क्योंकि वही इलेक्ट्रॉन क्या करता है बेटा, खींच पाता है, क्योंकि वो मोस्ट क्या होते हैं बेटा, इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं। तो कभी भी अगर आप देखेंगे हाइयर ऑक्सीडेशन स्टेट, अगर आप के एम एन ओ फोर को याद रखो या K two C R two seven को याद लिखो या K two C R O four को लिखो या इसको के थ्री वी ओ फोर को लिखो, तो जनरली क्या होते हैं बेटा ये, इसमें या तो एफ होगा या तो ओ होगा जब ये हायर ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर रहे होंगे तो, क्योंकि इन्हीं पे टेंडेंसी ज्यादा होती है क्या, इलेक्ट्रॉन को खींचने की, मतलब they are most electronegative atom, ठीक है। अब ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, ये क्वेश्चन काफी बार पूछा जा चुका है, आया भी है बेटा, और मे बी आप जब बोर्ड का पेपर दे रहे हो या जेई दे रहे हो तो ये क्वेश्चन आए भी, ठीक है, राइट। सो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या है बेटा, C R Y C R plus two is reducing and M N three plus is oxidising if when both have D four configuration बेटा। देखिए मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ बेटा। हाँ, क्वेश्चन है बेटा, सी आर टू जो प्लस है वो तो क्या है, रिड्यूसिंग है, और एम एन प्लस थ्री जो है वो ऑक्सीडाइजिंग है, जब दोनों का कॉन्फ़िगरेशन सेम है तो। देखिए क्या है बेटा, सी आर जब आप लिखोगे तो आर्गन होगा और फोर एस वन और थ्री डी क्या होगा बेटा, फाइव होगा। अब सी आर यहाँ पे क्या था बेटा, सी आर लिखना था प्लस टू तो बताइए किससे इलेक्ट्रॉन निकालोगे राघव? एस से की बेटा डी से? पहले किससे इलेक्ट्रॉन जाएगा?
एस
एस से तो यहाँ डी फोर मिलेगा बेटा, है कि नहीं?
yes.
और जब एम एन लिखोगे बेटा प्लस थ्री लिखोगे तो पहले एम एन लिखते हैं तो ट्वेंटी सेवन होता है फोर एस टू और थ्री डी फाइव बेटा। अब प्लस थ्री बनाना है तो तीन इलेक्ट्रॉन निकाल देंगे बच्चों तो क्या मिलेगा? आर्गन फोर एस ज़ीरो रह बचेगा, सिर्फ़ थ्री डी फोर रह जाएगा। अब देखिए दोनों का कॉन्फ़िगरेशन सेम है बेटा बट ये तो बोल रहा है कि रिड्यूसिंग एजेंट की तरह बिहेव करता है और ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह। रिड्यूसिंग एजेंट क्या करता है बेटा? इलेक्ट्रॉन क्या करता है बच्चों बताइए, लूज की गेन इलेक्ट्रॉन लूज करता है। और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट इलेक्ट्रॉन क्या करता है बेटा? गेन करता है बच्चों, ध्यान रखिएगा, ठीक है, राइट। रिड्यूसिंग एजेंट इलेक्ट्रॉन क्या करता है? लूज करता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट इलेक्ट्रॉन गेन करता है। अब ऐसा हुआ क्यों बेटा, राइट? अब देखिए होगा क्या, अगर हम क्रोमियम की बात करते हैं बेटा, राइट, तो क्रोमियम क्या करता है, अगर हम देखें डी फोर है ना, ठीक है, राइट, एक दो तीन चार ऐसे डी फोर है, क्लियर है, राइट। अब होगा क्या बेटा, आपको याद है या जो भी ड्रॉपर वाले बच्चे हो, अगर आपको थोड़ा बहुत भी ध्यान है बेटा, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जो डी ऑर्बिटल है बेटा वो स्प्लिटिंग हो जाती है उसमें डी ऑर्बिटल्स में, ठीक है राइट। नीचे वाले तीन ऑर्बिटल में स्प्लिटिंग होती है, ऊपर कितने जाते हैं बेटा, दो ऑर्बिटल होते हैं। इफ यू रिकॉल इट, थोड़ा बहुत भी आपको कोऑर्डिनेशन कंपाउंड याद है तो। नीचे वाले को क्या कहते थे सानिया,
T two G
और ऊपर वाले को ई, ठीक है राइट, तो ऊपर वाले को ईजी।
E G.
अब इसमें चार इलेक्ट्रॉन है बेटा, एक दो तीन और चार। अगर सोचो ये इलेक्ट्रॉन लूज कर दे बेटा, तो ये क्या हो जाए, कंप्लीटली हाफ फिल्ड हो जाएगा, नीचे वाले की नहीं हो जाएँगे बताइए, यस या नो अजीत, होगा कि नहीं होगा? तो इसका मतलब क्या करेगा बेटा, ये इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है। अब टी टू जी में कितने इलेक्ट्रॉन आते हैं बेटा, थ्री, सारे के सारे हाफ फिल्ड हैं, इसलिए बेटा ये इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है और रिड्यूसिंग एजेंट की तरह बिहेव करता है बेटा, ठीक है राइट। सिमिलरली अगर हम एम एन की बात करते हैं बेटा, तो यहाँ भी यही चीज है, एक दो तीन और चार। अब एम एन का थोड़ा जेड इफेक्टिव बेटा ज्यादा होता है, तो एम एन एक जब इलेक्ट्रॉन गेन करता है बेटा, अब ये कंप्लीटली हाफ फिल्ड हो जाएगा, इधर भी तीन हो जाएँगे उधर भी दो, सब में एक एक इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। तो टी टू जी भी हाफ फिल्ड हो जाएगा बच्चों और ई जी भी हाफ फिल्ड हो जाएगा। Now they becomes more stable by gaining one electron बेटा।
extra electron. So very very important बेटा, प्लीज ये याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है, राइट। एनसीईआरटी में कहीं पे एक्सप्लेन भी किया, किया करा हुआ है, ठीक है, राइट। तो यहाँ पे मैंने ये लिखा है बेटा, C R plus two is reducing agent because its configuration changes from D three four to D three, so it have half filled T two G configuration. On other hand M N plus three changes to M N plus two, ठीक है, right, attaining D five configuration which is extra stability बेटा। तो ये आप देख सकते हैं बेटा। So this is the reason बेटा कि क्या है, क्यों एग्जैक्टली वो प्लस टू में रिड्यूसिंग एजेंट था और ये प्लस थ्री में क्या है बेटा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। I hope बच्चों क्लियर है बेटा,
यस सर।
यस ना बेटा, राइट।
हाँ जी सर।
हाँ, टी टू जी बेटा ऊपर जाता है बेटा, लेकिन, अ, उत्सव अगर आपको ध्यान नहीं है थोड़ा बहुत, टी टू जी ऊपर जाता है बेटा टेट्राहेड्रल में, जब कोऑर्डिनेशन नंबर बेटा फोर होता है, ऑक्टाहेड्रल में नीचे वाला टी टू जी होता है बेटा, ऊपर वाला ई जी होता है, रिवर्स करते हैं टेट्राहेड्रल में, ठीक है बेटा, राइट, क्लियर है बेटा, राइट, ठीक है। सो, ये मैं बस यहीं पे खत्म कर रहा हूँ बेटा, राइट। ये तीन, दो तीन पॉइंट है ऑक्सीडेशन के। एक और क्वेश्चन है बेटा, the correct statement about iron बेटा, क्या आयरन प्लस सिक्स शो करता है? तो बताइए ट्रू और फॉल्स बेटा, यस या नो? ट्रू अभी मैंने बताया था बेटा क्या था, शो करता है, और एग्जाम्पल भी था K two F E O four बेटा, तो प्लस सिक्स स्टेबल है। Iron shows plus six oxidation state with six electron in un six electron in unfilled d orbital बेटा। तो अगर आप D six plus six show करोगे बेटा, राइट, तो प्लस सिक्स तो तभी होगा जब क्या करेगा बेटा, सारे के सारे अनफिल्ड हाफ फिल्ड इलेक्ट्रॉन होते तभी ये प्लस सिक्स शो करता है बेटा, राइट। और अगर थर्ड की बात करें बेटा, common oxidation state F E plus three है, होता है with five unpaired electron in d orbital. अगर आप देखेंगे बेटा four S two three D six होता है, तो जब आप तीन इलेक्ट्रॉन निकालोगे तो डी ऑर्बिटल में कितने अनपेयर्ड मिलेंगे बेटा, फाइव अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मिलेंगे। तो सो दिस मीन्स बेटा इसका फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों स्टेटमेंट क्या है बेटा, सही स्टेटमेंट है बेटा। क्लियर है बच्चों?
हाँ जी सर।
ठीक है बेटा, राइट। तो हम क्या करेंगे बेटा, आ, कल हम स्टार्ट करेंगे बेटा इसका जो नेक्स्ट पार्ट है, राइट, आगे की प्रॉपर्टीज हम कल कंटिन्यू करेंगे, राइट बेटा, ठीक है। और मुझे लगता है हम ज्यादा, ज्यादा है नहीं ये, ठीक है, चार एक चार एक लेक्चर में हम इसको कंप्लीट कर लेंगे बेटा। चार क्लियर है बच्चों?
क्लियर है बच्चों? राइट बेटा?
हाँ जी सर।
आप
नोट्स भेज देना।
नोट्स में अभी भेज रहा हूँ बेटा। क्लास ट्वेल्थ वाले बच्चे बेटा मैंने सान्या वो भेजे थे बेटा, क्या कहते हैं, क्वेश्चन भेजे थे कोऑर्डिनेशन के, जपन राघव, ठीक है? प्लीज कर लीजिएगा बेटा उसको, और हम किसी दिन क्लास करेंगे, उसके डाउट डिस्कस करेंगे अलग से बेटा, ठीक है?
Yes.
ठीक है सर।
Yes sir.
ठीक है बेटा, थैंक you बच्चों, thank thank you बेटा, thank You बेटा,
Okay. Thank you sir. Thank you.
Thank you sir.
Thank you बेटा, बाय बेटा, बाय बेटा,
Thank Bye sir.
Thank you sir.
Bye bye बेटा।